अगर आपको सूरज की तरह चमकना है तो आपको सूरज की तरह जलना सीखना होगा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं धनवी और मैं आपका स्वागत करती हूं अपने channel the world of biographies में। आज हम जानेंगे एक भारतीय वैज्ञानिक, इंजीनियर और मिसाइल मैन कहे जाने वाले भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति Dr.APJ Abdul Kalam के बारे में। शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, मेरी वीडियो को लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। उनका पूरा नाम अब्दुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम था। उनका जन्म 15 अक्टूबर 1931 को धनुषकोडी, तमिलनाडु के रामेश्वरम में एक गरीब मुसलमान परिवार में हुआ था। उनके पिता जैनुलाब्दीन एक नाविक थे, उनकी माता आशिमा एक गृहिणी थीं। ये कुल पांच भाई बहन थे, तीन बड़े भाई और एक बड़ी बहन। ये अविवाहित थे। डॉक्टर कलाम पद्म भूषण और भारत रत्न पुरस्कारों के लिए जाने जाते हैं। इन्हें मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है। इनकी मृत्यु 27 जुलाई 2015 को शिलोंग, मेघालय में हुई थी। इनके पिता एक मछुआरे थे और इसी से वह अपना घर चलाते थे। इसी कारण से अब्दुल कलाम घर घर जाकर अखबार बांटते तथा उसी पैसों से वो अपनी स्कूल की फीस भरते थे। पढ़ाई में वो सामान्य थे, लेकिन नई चीज़ें सीखने का उनको शौक था। उन्होंने अपनी स्कूल की पढ़ाई श्वार्ट्ज हायर सेकेंडरी स्कूल से पूरी की थी। इसके बाद तिरुचिरापल्ली के सेंट जोसेफ कॉलेज से 1954 में भौतिक विज्ञान में स्नातक किया। इसके बाद 1955 में मद्रास से एरोस्पेस में उन्होंने इंजीनियरिंग की। इसके बाद 1960 में उन्होंने मद्रास इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से इंजीनियरिंग की। उनका सपना था एक फाइटर पायलट बनने का, पर किस्मत उन्हें कुछ और ही बनाना चाहती थी, क्योंकि जब उन्होंने इसके लिए इंटरव्यू दिया तो वो उसमें सिलेक्ट नहीं हो पाए। फिर कलाम दिल्ली में डीआरडीओ से वैज्ञानिक के रूप में जुड़े और शुरुआत में छोटे हेलीकॉप्टर डिज़ाइन में अपना अहम योगदान दिया। अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए भारतीय राष्ट्रीय समिति का हिस्सा होने के कारण उनको भारत के महान वैज्ञानिक जैसे विक्रम साराभाई जैसे लोगों के साथ काम करने का मौका मिला। 1969 में उन्होंने इसरो में प्रोजेक्ट डायरेक्टर के पद पर काम किया।
1980 में उन्हें फिर डीआरडीओ भेजा गया क्योंकि भारत सरकार ने एक आधुनिक मिसाइल प्रोग्राम कलाम जी के डायरेक्शन में करने का सोचा। इसके बाद अब्दुल कलाम जी के निर्देशों से ही अग्नि, पृथ्वी जैसे मिसाइलों का बनना सफल हुआ। एक वैज्ञानिक और इंजीनियर के तौर पर उन्होंने डीआरडीओ और इसरो के कई महत्वपूर्ण परियोजनाओं पर कार्य किया। उन्होंने 1998 के पोखरण द्वितीय परमाणु परीक्षण में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। डॉक्टर कलाम भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम और मिसाइल विकास कार्यक्रम के साथ भी जुड़े थे। उन्हें भारत के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न सहित कई प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया। उन्हें 1981 और 1990 में पद्म भूषण से सम्मानित किया गया और फिर 1997 में उन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया। इसके बाद 18 जुलाई 2002 को एपीजे अब्दुल कलाम जी ने राष्ट्रपति पद की शपथ ली। 27 जुलाई 2015 को एपीजे अब्दुल कलाम का निधन मेघालय के शिलोंग में हो गया। यहाँ एक लेक्चर देते समय उनको हार्ट अटैक आया और उन्हें हॉस्पिटल लेकर गए, जहाँ डॉक्टरों की टीम उन्हें न बचा सकी और एक महान वैज्ञानिक हमें छोड़कर चले गए। आज की वीडियो में बस इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।